Hello, hi, good evening. मैं हूं दिव्यांशी और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Cinema Show, जहां आपको मिलती हैं फिल्मी दुनिया से जुड़ी तमाम जरूरी खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सिलसिला। Prabhas की अपकमिंग फिल्म Adipurush से उनका फर्स्ट लुक Social Media पर वायरल हो रहा है। ट्विटर पर Prabhas की एक फोटो खूब शेयर की जा रही है जो Adipurush के सेट पर खींची गई है। इस फोटो में Prabhas बड़ी-बड़ी मूंछों और छोटी दाढ़ी में दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने आंखों पर चश्मा भी लगा रखा है। रिपोर्ट्स की माने तो अपने कैरेक्टर राम के लिए Prabhas ने इस लुक को रखा है। Adipurush फिल्म की बात करें तो ये 11 अगस्त 2022 को रिलीज होगी। ओम राउत के डायरेक्शन में बन रही इस फिल्म में Saif Ali Khan लंकेश की भूमिका में नजर आएंगे। Varun Dhawan और Kriti Sanon की फिल्म Bhediya का टीजर रिलीज कर दिया गया है। Social Media पर इसे शेयर करते हुए Kriti Sanon ने लिखा, स्त्री और रूही को Bhediya का प्रणाम। ये 14 अप्रैल 2022 को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। टीजर की बात करें तो इसमें एक शख्स पहाड़ पर खड़ा होकर जोर से चिल्ला रहा है। बाद में वो भेड़िया का रूप ले लेता है। अगले ही सीन में भेड़िया जंगल में किसी पर अटैक करते हुए दिखता है। 38 सेकंड का ये टीजर डरावना लग रहा है। मूवी को स्त्री और बाला फिल्म बनाने वाले अमर कौशिक डायरेक्ट कर रहे हैं। Kriti Sanon की बात करें तो वो इन दिनों बच्चन पांडे की शूटिंग में व्यस्त हैं। साल 2015 में आई Ajay Devgn और Tabu की फिल्म दृश्यम का सीक्वल बनने जा रहा है। दरअसल मोहनलाल की Drishyam 2 की सक्सेस के बाद प्रोड्यूसर मंगत इसके राइट्स खरीदने की तैयारी में हैं। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक दृश्यम के सीक्वल में भी Ajay Devgn और Tabu ही नजर आएंगे। मंगत और Ajay Devgn मोहनलाल की Drishyam 2 के राइट्स खरीदेंगे। सब कुछ सही रहा तो 2021 के सेकेंड हाफ तक ये फिल्म फ्लोर पर आ जाएगी, जिसे 2022 में रिलीज किया जाएगा। मगर अभी तक इस बारे में कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई है। अगली खबर भी एक सीक्वल की ही है। साल 2014 में आई Aamir Khan की फिल्म PK का सीक्वल बनाया जाएगा। प्रोड्यूसर Vidhu Vinod Chopra ने इस बात को खुद कंफर्म किया है। मिड डे को दिए एक इंटरव्यू में विधु विनोद ने बताया, हम इसका सीक्वल बनाएंगे। हमने PK के अंत में एक सीन रखा था जिसमें Ranbir Kapoor दूसरे प्लैनेट से धरती पर आते दिखाई दिए थे। सीक्वल की स्टोरी भी यहीं से शुरू होगी, मगर अभी तक राइटर अभिजात जोशी ने इस कहानी को लिखा नहीं है। जिस दिन वो ये कहानी लिख लेंगे हम इसका सीक्वल बना लेंगे। आमिर की PK में उनके साथ अनुष्का शर्मा और सुशांत सिंह राजपूत भी नजर आए थे। John Abraham की एक्शन फिल्म Attack की रिलीज डेट आ गई है। जॉन ने खुद अपने ट्विटर अकाउंट पर इसे शेयर किया है। उन्होंने लिखा, Attack एक्शन से भरपूर और शानदार फिल्म है जो मुझे बेहद पसंद है। 13 अगस्त 2021 को रिलीज हो रही है। इस फिल्म में जॉन के साथ जैकलीन फर्नांडिस और रकुलप्रीत सिंह भी नजर आने वाली हैं। लक्ष्य राज आनंद के डायरेक्शन में बन रही फिल्म की कहानी क्या होगी, अभी इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चला है। वहीं जॉन की दूसरी फिल्म Mumbai Saga की बात करें तो इसे थिएटर में रिलीज किया जाएगा। कुछ दिनों पहले न्यूज आई थी कि मेकर्स Mumbai Saga को अमेजॉन प्राइम वीडियो पर रिलीज करेंगे, मगर कोई मोई डॉट कॉम की रिपोर्ट के मुताबिक इसे पहले थिएटर में ही रिलीज किया जाएगा।
इसके बाद ये ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर आएगी। कार्तिक आर्यन की अपकमिंग फिल्म भूल भुलैया 2 की भी रिलीज डेट आ गई है। तरण आदर्श के ट्वीट के मुताबिक भूल भुलैया 2 इस साल 19 नवंबर को रिलीज होगी। अनीस बज़मी के डायरेक्शन में बन रही इस मूवी में कार्तिक के साथ Tabu और कियारा आडवाणी भी नजर आएंगी। बीते दिनों खबर आ रही थी कि फिल्म की शूटिंग लगातार डीले हो रही है। कुछ दिनों पहले ये भी हवा उड़ी थी कि इस डीले का कारण Tabu हैं, जो अपनी शूटिंग डेट्स को आगे बढ़ा रही हैं, मगर बाद में डायरेक्टर अनीस ने इस अफवाह को पूरी तरह से गलत बताया। भूल भुलैया 2 को पहले 2020 में रिलीज होना था, मगर कोविड की वजह से इसे आगे बढ़ाना पड़ा। कार्तिक की ये फिल्म साल 2007 में आई अक्षय कुमार की भूल भुलैया का सीक्वल होगी। अगली खबर शाहरुख के फैंस को निराश कर सकती है। बीते दिनों यश राज फिल्म्स ने 5 फिल्मों की अनाउंसमेंट की थी, जिसके बाद फैंस ये पूछने लगे थे कि आखिरकार शाहरुख की Pathan कब रिलीज होगी। अब बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक इसके लिए फैंस को अगले साल तक वेट करना पड़ेगा। रिपोर्ट्स की माने तो war fame director Siddharth Anand की फिल्म Pathan साल 2022 में रिलीज होगी। वैसे अभी तक इस बात की कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई है। इस फिल्म में Shah Rukh Khan के साथ Deepika Padukone, John Abraham और डिम्पल कपाड़िया जैसे कलाकार होंगे। Salman Khan का भी इस फिल्म में कैमियो रोल होगा। कुछ दिनों पहले शाहरुख के फैंस ने यह भी कयास लगाना शुरू कर दिया था कि Pathan इस साल गांधी जयंती पर रिलीज होगी, मगर अब ऐसा नहीं लग रहा है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में यह भी दावा किया जा रहा है कि मेकर्स Pathan की अनाउंसमेंट एक स्पेशल वीडियो से कर सकते हैं। शाहरुख लंबे समय बाद Pathan फिल्म से बड़े पर्दे पर वापसी कर रहे हैं, इसलिए मेकर्स चाहते हैं कि इसकी अनाउंसमेंट भी स्पेशल तरीके से की जाए, मगर अभी तक इसके अनाउंसमेंट को लेकर कोई जानकारी नहीं आई है। Shah Rukh Khan के वर्क फ्रंट की बात करें तो Pathan के बाद वो राजकुमार हिरानी की फिल्म में नजर आएंगे। अगली खबर है बिग बॉस के 14वें सीजन की। 21 फरवरी को ये शो खत्म हुआ और शो की विनर बनी Rubina Dilaik. उनकी टक्कर राहुल वैद्य से थी। शो के ग्रैंड फिनाले पर लाइव वोटिंग के बाद ऑडियंस के वोट पर विनर्स के नाम की अनाउंसमेंट हुई। राहुल वैद्य शो के रनर अप बने। रुबीना की बात करें तो वो अपने पति अभिनव के साथ शो में आई थी। रुबीना इससे पहले जी टीवी के शो छोटी बहू और शक्ति अस्तित्व के एहसास की सीरियल में नजर आ चुकी हैं। रुबीना साल 2006 में मिस शिमला खिताब जीत चुकी हैं। इसके अलावा साल 2008 में मिस नॉर्थ इंडिया का खिताब भी अपने नाम कर चुकी हैं। रुबीना ने बिग बॉस ट्रॉफी के साथ अपनी तस्वीर Social Media पर पोस्ट करके अपने फैंस को शुक्रिया भी कहा। तो बस आज के शो में इतना ही। चलते चलते याद करेंगे एक्टर इफ्तिखार और फिल्म मेकर सूरज बड़जात्या को। डॉन, दीवार, श्री 420, जंजीर, त्रिशूल, जॉनी मेरा नाम और कभी कभी फिल्म में दिखाई देने वाले इफ्तिखार अहमद शरीफ की आज बर्थ एनिवर्सरी है। वो भले ही अब हमारे बीच नहीं है, मगर उनका काम हमेशा हमारे दिलों में रहेगा।
सूरज बड़जात्या का आज जन्मदिन होता है। उनकी बनाई हुई मैंने प्यार किया, हम आपके हैं कौन, हम साथ साथ हैं, विवाह एक विवाह ऐसा भी और मैं प्रेम की दीवानी हूँ जैसी फिल्मों ने कई जनरेशन्स को परिवार और संस्कार का पाठ पढ़ाया है। हमारी ओर से सूरज को भी जन्मदिन की टोकरी भर बधाई। तो बस आज के The Cinema Show में इतना ही। आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए मैं लेती हूँ आपसे विदा। बहुत सारा शुक्रिया और नमस्ते।